यूपी के शाजाहपुर में पुलीस को उस समय बड़ी काम्यावी हात लगी जब 75 लाग की अफीम के साथ एक तसकर को गिरफतार किया गया गिरफतार किया कि तसकर के पास से 1 किलो क्राम अफीम 184 कार्थूस बरामत कर पुलीस ने माधक पदार्थ तसकर को जेल भे दिया रपा मारकर मौकेसे अभ्यक्त को गराफतार कर लिया만 गराफतार किये से कडाई से पूछताच, ले पर अभ्यक्त ने बताय है कि वह बदायू जनपत मे लाइसेंस पर अफीम की खेती करवने से इस माल को खरीद घर आसपास के शेत्रों में महंगे दामों पर बेचता था गिरफतार किये के मादक पदातर तसकर के पास से एक किलोग्रम फाइन क्वालिटी की अफीम सहीत एक तमंचा कांटू से बरामत किया गया है बरामत की गई अफीम की अंतरास के बाजार में पर भेज दिया है और नाइन भारत के लिए अर्विंत्र पार्थी के रिपोर्ट शाजाहपुर अब बादक पदार्तों की तसकरी करने वाले अपरादियों की विद्ध सतक का रुवाई जिन पर शाजाहपुर में वरिश्ट अरिकाजियों के इंदेशन में चल रही है इस इसके समझ में सुचना थी कि वह भारी मातरा में आफीम पडोस की जिले से लेकर आ रहा है और यहां इसकी खपत होगी तो इस पर जो गडिया रंगिन की दौरा घिराबंदी कर गिरफतारी की गई गिरफतारी के समझा उसके तबजे से एक किलोग्राम फाइन कॉलिटी अंतरास्ट्री की मतलब में 75 रुपे है इसके द्वारा प्रामनिक पूजताश में बता गया है वह जंपर बदाईयों के कुछ लाइसेंस जिनके पास हैं अफीम पिखिती करने के उनसे संपर्क में रहता है यूपी के शाजहापुर में पुलीस को उस समय बड़ी सफलता हाथ लगी जब एसोजी और थाना मदनापुर पुलीस टीम द्वारा सराफ व्यापारियों के साथ दोखा दड़ी कर नकली आभूशल को असली आभूशल बता कर बेचकर ठगी करने वाले अंतरास्ट्री गि इस बार इस गिरो द्वारा ठगी का शिकार हुए थे और उन्होंने थाना कोतवाली में रिपोर्ट दर्च कराई थी इसके अलावा मदनापुर में भी सराफा व्यापारी ठगी का शिकार हो चुक है जिसके शिकायत पुलीस दिक्षक द्वारा शिकायतों का गंबीर से ले पांच अंगूठी पीली धातू एक तार धातू 12,000 रुपे नकत वद्वादो मोबाइल फोन एक मोटरसाइकल के साथ गिरफतार कर लिया गिरफतार किये गये अंतरास्टी चोर गिरो के सदस्यों ने बताया कि वह हरिद्वार पानिपत कानपुर कन्नौज आधिकाई स्थ करवाएं में महपूर्श पतला मिली है जिसमें चार कुल बैक्तियों की गरफतारी के इसमें से तेन पुरूष एक महिला है और इसका घटना करम इस पकार है कि यह जासाजी करते थे और सर्राफा बैपारियों को नकली धातूएं सोने का बानी चढ़ा कर असली बताकर अप कुल किया है इनके पास से 12,000 रुपए बनामद हुए हैं अड़नम प्रोग मोटरसाइकल दो मोबाइल और एक पीली धातू का तार बतामदा जो लगब 45 कराम का है इनकी गरफतारी करके आवस्चक पुलिस कारवाई सुनीशित की जिए रही है जिला सीतापुन में सदर तहसील परिसर में खड़ी एक चार पईया वाहन जिसका वाहन संक्या UP32 BX2122 में लगी आख गाड़ी में कोई बैठा नहीं था आग लगने का कारण पता नहीं चला तहसील परिसर में मौजूद लोगों द्वारा परिसर में लगा अगनी शामक य एर ब्रेकिंग जहांगिराबाद पुलिस और स्वाट टीम की अंतराश्ट्रे पेशिबर गोकाशों के गिरहों से मुठ भेड दो गोकाश पुलिस की गोली लगने से घाय पुलिस ने घेराबदी कर आठ अन्य गोकांशों को मुठ भेड के दौरान किया गिरिफता दो शा अंदी हसन पर हत्या हत्या का प्रयास पशु चोरी जैसे एक एक दर्जन से अधिक संगीन मामले हैं दर्ज पुलिस ने अरोपियों से पाच तवंचे छे जिन्दा वपाच खोका कार्दूस तीन हजार से जादा नशीली गोलिया एक जिन्दा गोबंच चार छुरी वर रस गिरिफ्तार किया गया आनाइन भारत के लिए अमन सागर बुलंच शहर से रपोर्ट बीती रात जंपत बुलंच सहर पुलिस और बंजारा गैंग के साथ एक मुटभेड हुई है उस मुटभेड में दो अभिप्त अकबर और महदी जो कुख्यात गोतसकर हैं तथा जिनके बिरुद देख दरजन से अधिक मुकदमे पूरु से पंजे किरते हैं हत्या तीन सो साथ आजिके एक गिरफतार हुए हैं और गिरफतारी के दवरान क्रास फाइरिंग में इन्हें चोटाई है घायला वस्था में हैं इनके अन्य छह साथी भी मौके से गिरफतार किये गए हैं एक उख्यात गैंग गोतसकरी के इरादे साया हुआ था इनके साथ दो वाहन भी थे जो मौके से भागने में सफर रहे हैं उनकी गिरफतारी और बरामदगी के लिए हम अलक से प्रयास कर रहे हैं उन लेखनी है कि ये अंतर जन्पदी अस्तर का बंजारा गैंग है जो को घरों से चुराते भी हैं लावारिस गोबंस अगर कोई भटक रहा हो तो उसको कबजे में लेके गाड़ी में लाद लेते हैं उनकी कटाई करके मांस का व्यापार करते हैं तो इस तरह से पुलिस को एक महत्पूर्ण सफलता मेरी है और इस गैंग के प्रत्तेक सद्द से के बिरुध दो दो तीन से यदिक मुखे रूब रहे दो मुख्य रूब से अकबर जो गैंग का लीडर है यह अरणिया ठाने का हिस्टी शीचर है इसके बिरुध जो मुखण रुगध जन पतुलन सहर में मुख्य रूब से मुकदमे है इसका दूसरे साथ ही महदि भी इस के अस्तर का प्राधिये जिस पर डेढ़ दर जनके आसपास मुकदमे हैं ये दोनों इस समय फिलाल हास्पिटल में इलाज रते हैं और इस पूरे गैन के जो भागे हुए लोग हैं उनकी गिरफतारी के लिए प्रयास किये जा रहे हैं इनके कबजे से पांस तमंचे कार्टू साथ भारी संख्या में बरामत हुआ है इन में से एक अभ्यूक्त अकवर पर पुलिस की हत्या का सन दो हजार दस में एक पुलिस पिकेट के सिपाही को रोटते हुए गाड़ी के साथ भागने का मुकदमा दर्ज हुआ था और इनके कबजे से एक जिंदा गोबंस गोकसी के अवगत कराना है कि आज दिनांख तीन मार्स 2021 की सुबह थाना चर्थावल पुलिस द्वारा अवेजशस्ट फैक्टरी को जब्त करते हुए खुस्रोपुर रोड नहर पटरी जंगल ग्राम महबलीपुर इर्ख के खेट से एक अभ्यूक्त को अवेजशस्ट बनाते समय ग पत मुजफर नगर बरामदगी छे तमंचा व एक मसकट 315 बोर एक तमंचा बारा बोर पाच अध्वने तमंचा 315 बोर ग्यारा खुका कार्तूस विभिन बोर के छे नाल 315 बोर अवेजशस्र बनाने के उपकरण एक शकंजा एक ग्रांडर मशीन व पाच ब्लेट पाच ब ग्रिफतार अभ्योक्त अजे उफ बादल उप्रोक्त शातर किसम का लुटेरा प्रवत्ती का अपरागी है जिस पर हत्या का प्रेत्न चोरी लूट आदी जैसी संगीन धाराओं में करीब एक दर्जन अभ्योक दर्ज है तथा अन्य अपरादे के तिहास की जानकारी की जा झाल